जय हिंद दोस्तों। चलिए दोस्तों बात करते हैं इस क्वेश्चन के बारे में। इस क्वेश्चन में क्या कहा गया है, the distance between two parallel poles is 40 root three metre. The angle of depression of the top of the second pole when see from the top of first pole is 30 degree. What is the height of the second tower if the first pole is 100 meter long? यानी कि इसमें क्या कहा है एग्जामिनर ने, एग्जामिनर ने कहा है कि 100 मीटर लॉन्ग का पोल है और एक टावर है, उनके बीच का जो डिस्टेंस दिया हुआ है वो डिस्टेंस दिया हुआ है मुझे कितना आपका 40 अंडर रूट में ये 3 मुझे गिवन दिया हुआ है। और कहता है कि फर्स्ट टावर से अगर इस, इसके पोल की हाइट देखी जाए देखी जाए तो वो एंगल बनाती है, कितना बनाती है आपका 30 डिग्री, ये मुझे गिवन दे रखा है। अब मुझसे पूछा ये वाली हाइट निकालने के लिए, तो मुझे पता है कि भाई ये इसके पैरेलल होगा, तो इसका मतलब ये 40 और ये आपका रूट थ्री होगा ही होगा। अब इसके अंदर ये मेरे पास में 90 डिग्री है, तो ये मेरे पास कितना होगा आपका 60 डिग्री होगा। और मुझे पता है जो 60 डिग्री के सामने वाली साइड होती है उसको अगर मैं रूट थ्री से डिवाइड करूँ तो वो 30 के सामने वाली आ जाएगी, यानी कि इसका मतलब कितना आएगा, ये 40 आ जाएगा। अब ये यहाँ से यहाँ तक मुझे पता है 40 है और पूरी कितनी है मेरे पास 100, तो इन दोनों अगर मैं डिफरेंस करूँगा तो ये वाली हाइट मेरे पास आ जाएगी 60 मीटर, जो एग्जामिनर ने मुझसे पूछी है। यानी कि ऑप्शन जो डी होगा वो इस क्वेश्चन का करेक्ट होगा। आई होप आप सभी को क्वेश्चन समझ में आया होगा। जय हिंद, जय भारत।